तो वहीं आम आदमी पार्टी किसानों के उपवास के समर्थन में खुलकर खड़ी होती दिखाई दे रही है। इस आपके समर्थन पर सियासत भी तेज है।
बीजेपी ने आम आदमी पार्टी के उपवास को पाखंड बताकर हमला किया तो केजरीवाल ने यह कहकर जवाब दिया कि उपवास तो पवित्र होता है।
किसानों की दो टूक मांग है, पहले कानून रद्द फिर आगे की बात। सरकार कर रही है कानून रद्द करने से इनकार, पर संशोधन करने को वो तैयार है। इसी मोड़ पर संवाद ठहर गया है और सियासत जोर मारने लगी है। आम आदमी पार्टी भूख हड़ताल में खुलकर खड़ी हो गई है।
उन्होंने अपील की है पूरे देश की जनता से कि आ, उनके किसानों के समर्थन में सब लोग एक दिन का उपवास रखें। मैं भी उनके साथ उपवास रखूंगा। मैं सभी आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं से, समर्थकों से अपील करता हूं कि वो भी किसानों की इस मांगों के समर्थन में एक दिन का उपवास रखें।
दिल्ली की सर्दी में, कपकपाती सर्दी में, खुले आसमान में बाल बच्चों के साथ धरने पर बैठना, अनशन पर बैठना, ये मैं समझता हूं कि इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ होगा कि इतने लंबे समय तक आंदोलन चल रहा है और शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा है।
आर्थिक बुनियाद की रीढ़ रहे किसानों का आक्रोश झेलने की ताकत किसी राजनीतिक दल में नहीं, चाहे वो बीजेपी हो या विरोधी दल। आम आदमी पार्टी के अनशन में उतरने पर बीजेपी ने टीम केजरीवाल को आईना दिखाया। प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट किया,
केजरीवाल जी, ये आपका पाखंड है। आपने पंजाब विधानसभा चुनाव में वादा किया था कि जीतने पर एपीएमसी कानून में संशोधन किया जाएगा। नवंबर 2020 में आपने दिल्ली में कृषि कानूनों को अधिसूचित भी किया और आज आप उपवास का ढोंग कर रहे हो। यह कुछ और नहीं बल्कि पाखंड ही है।
पूरा के पूरा जो मुहिम है वो हकीकत से कोसों दूर और भ्रम के भूत से मजबूर है। ये अभी जो जिन लोगों ने भय और भ्रम का भूत खड़ा किया है, ये वो साजिशी सियासी सिंडिकेट है जो पूरी तरह से जनता द्वारा नकार दिया गया है। मंडियां सुरक्षित हैं, खेत खलिहान सुरक्षित हैं, एमएसपी सुरक्षित सुरक्षित है। और यही नहीं, मोदी जी के शासनकाल में रिकॉर्ड एमएसपी के जरिए भुगतान हुआ है, रबी के भी और खरीफ की भी फसलों का। तो अब सवाल यहाँ कंफ्यूजन का खड़ा कहाँ होता है?
अब सवाल ये है कि सरकार क्या करेगी, कैसे आगे बढ़ेगी, इस गतिरोध को कब और कैसे खत्म करेगी? जवाब कोई नहीं जानता। हाँ, कोशिशें जरूर दिख रही हैं। सरकार के दिग्गजों ने एड़ी चोटी का जोर लगा रखा है।
कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर लगातार किसानों से बात कर रहे हैं। बातचीत के अगुवा वही हैं। वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल आर्थिक पहलुओं पर सहमति बनाने में लगे हुए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मिशन समझौते में जुड़ गए हैं। किसानों से उनका पुराना नाता रहा है। गृह मंत्री अमित शाह इस पूरी कवायद में निर्णायक भूमिका निभा रहे हैं। बड़े फैसले उन्हीं की सहमति से हो रहे हैं।
सरकार ने अनेक चरणों में वार्ता की है, विषयवार वार्ता की है और इस बात की कोशिश की है कि वो समाधान हो जाए। जब समाधान पर किसान नहीं आ पाए तो सरकार ने खुद ब खुद उनके तमाम सारे वक्तव्य को संजोकर और उसमें से जो निचोड़ उनकी परेशानी के रूप में दिखाई देता है, उसका समाधान कैसे होगा, इसका एक लिखित प्रस्ताव भी किसान यूनियन के पास भेजा है।
पंजाब के किसानों की।
नमस्कार, मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।